9 जनवरी 1999 लालू प्रसाद यादव बेउर जेल से जमानत पर रिया होने वाले थे और उन पर इस बात का इल्जाम था कि उन्होंने चारा घोटाला किया है 9 जनवरी 1999 को जेल में रहने के बाद लालू प्रसाद यादव को जमानत मिल गई और उसी जमानत का जिक्र आज जब भारत के और बिहार के मीडिया हाउसेज में चल रहा है भाजपा के नेता लालू प्रसाद यादव को कह रहे हैं तो हमने सोचा कि चलिए उस कहानी को फिर से आप के लिए दोहरा देते हैं और आपको याद दिला देते हैं 9 जनवरी 1999 की वो कहानी जब बेउर जेल से निकलने के बाद लालू प्रसाद यादव हाथी पर बैठ कर अपने आवास तक आये थे और उस वक्त एक हजार दो हजार नहीं हजारो हजार लोग लालू प्रसाद यादव को बेउर जेल से रिसीव करने के लिए गय थे और वो आदमी जिस आदमी पर इस बात का आरोब था कि उसने चारा घोटाला किया है गरीबों के पैसे को खाया है वो आदमी जब जेल से बाहर निकला तो हाथी पर बैठ कर निकला 1999 मतलब की बिहार में राबडी देवी की सरकार चल रही थी और जानने वाले जानते हैं कि राबडी देवी की सरकार में असली सरकार कौन था और सरकार चला कौन रहा था लालू प्रसाद यादव पटना ही नहीं पुरे बिहार के प्रशासन को अपने उंगलियों पर नचाते थे और सोचिए 9 जनवरी 1999 को बेउर जेल के एक्जिट गेट के पास क्या स्थिती रही होगी जब एक तरीके से बिहार का मुख्य मंत्री जेल से बाहर निकल रहा था और लालू प्रसाद यादव की करवात ऐसी है कि देखिए तमाम आरोपों के बाद भी जमानत पर जब वो रिया होने वाले थे तब हाथी पर बैट कर उन्होंने वहां से लोटना चुना हजारों लोग लालू प्रसाद यादव के पीछे चल रहे थे लालू प्रसाद यादव इदम मालिक की तरह हाथी पर बैटे हुए थे लालू यादव जिंदा बाद नारे लगाए जा रहे थे और लालू प्रसाद यादव ने ये सब इसी लिए किया था क्योंकि उन्हें अपने विरोधियों के पास ये संदेश पहुचाना था कि तुम चाहें जितनी ताकत लगा लो लालू प्रसाद यादव तुम लोगों से डरने वाला नहीं है और तुम लालू प्रसाद यादव को कमजोर नहीं कर पाओगे आज जब लालू प्रसाद यादव को जो ये जमीन का और नौकरी का मामला है इसमें जमानत मिल गया है तब भाजपा के नेता कह रहे हैं कि देखिए आप लड़ू खिला लीजिये या फिर बेउर जेल से जमानत के वक्त लालू प्रसाद यादव को हाथी पर बैठा लीजिय लेकिन आज नहीं तो कल जमीन और नौकरी वाले मामले में लालू प्रसाद यादव को जेल तो जाना ही पड़ेगा लालू प्रसाद यादव का वो हाथी वाला मामला हमें याद आया और फिर याल आता है 9 जनवरी 1999 लालू प्रसाद यादव अपने हजारों समर्थकों के स बेउर जेल से हाथी पर बैट कर निकलते हैं और खूब शोर शराबा होता है डर इसलिए नहीं था क्योंकि सरकार राबडी देवी की थी मालिक लालू प्रसाद यादव थे और डर किसी का भी नहीं था लालू यादव ये खुलम खुला संदेश दे रहे थे कि आप हम पर आरोप लगा लीजिये लेकिन हम भी शेहनसा है अपने हिसाब की राजरीती करते रहेंगे और कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ है जो लालू को रोक ले लालू प्रसाद यादव का ये जो करामात है ये एक बार उनको महंगा भी पड़ा था वो भी किस्सा सुन लीजिये लालू प्रसाद यादव की सुनवाई चल रही थी जजज सहाब का नाम शिवपाल सिंग और लालू प्रसाद यादव ने जब सुनवाई पुरी हो गई तब जजज सहब को हाथ जोड़ कर कहा कि हुजूर बेल दे दीजिये ना तब लालू प्रसाद यादव जब वो कहते हैं शिवपाल सिंग जी को जजज को कि बेल दे दीजिये तब जजज सहब कहते हैं कि बेल क्यों दे दे इसलिए दे ताकि आप जमानत को एक इवेंट मन आई गई थी लालू प्रसाद यादव जो अपने जमानत को जो अपने बेल को भी एक इवेंट बना दे थे लालू प्रसाद यादव जो यह कहते थे कि लागल लागल जुलनिया में धाका बलम कालकाता चलो और जो यह कहते थे कि यह मोदी जी धीरे बोलिये नहीं तो नस्व फट जाएगा आज उसी लालू प्रसाद यादव का जिक्र हुआ और कई किस्से सामने आ गए जिसमें से सबसे मशूर किस्सा 9 जनवरी 1999 का जब लालू यादव को जमानत मिली और जब वो बेउर जेल से बाहर निकले तब हजारों लोग थे लालू प्रसाद यादव खुद ह हाथी पर बैटे हुए थे महावत उस हाथी को चला रहा था और लालू यादव ये संदेश दे रहे थे कि देखो तुम लालू को कैद तो कर सकते हो लेकिन लालू के बिचारों को नहीं और आज भाजपाई यही कह रहे हैं कि आप हाथी पर बैठ लीजिए चाहें आप वि